तो भाई लोग कैसे हो तो यार वेलकम दी बैक स्वागत आपका एक बड़ा न्यू पबजी दो मबाईल गेम प्ले वीडियो में और यार जो कपड़े मैंने पहने हैं वो किसी से से टपा रखें ठीक है एक रोहंडा किसी से कपड़े मांग रहा था मैं भी वहीं देख रहा उसने कपड़े गिरा है भाईया मेरे टपा लिए तो यहां पे भी बहुत गलत सीन होंग यार और आखिर में सोलो स्कॉर्ड खिलना पड़ेगा मुझे तो खतरना गेम प्ले हो अब यार यहां पे अगर मैं ड्रॉप सॉट यानि की मूँ पे लेटने वाला शॉट नहीं मारता ना भाई तो कसम से बचने के कोई चांस ही नहीं थे बिल्कुल जीरो ठीक है हेलमेस वैस के नाम पे कुछ नहीं था मेरे पे और ड्रॉप सॉट मार दिया गोलियां डॉज ह हो गई और मैं बच गया अब ठिलाते हैं इनकी पूरी स्कॉर्ट को यह ले हील्स ले इंडो नोखो यह हील ले हील ले विवाई होपे होँ तो भाईया ले गया मैं पूरी स्कॉर्ड ले गया यहां पे हाना चार किल देखो अगर ड्रॉप सॉट नहीं होता न भाई तो कोई चांस ही नहीं था बचने का क्यूं क्यूंकि मेरे टीमिट पे भी गन नहीं थी तो अभी हम लॉबी में बक्वास कर रहे होते हैं आना और आगे जाके रस करते हैं बंदू पे अब यहां पे मैं एक बंदा नौक तो कर देता हूं लेकिन भाई फिनिस नहीं कर पाता है यार वो लौंडा नीचे चल जाता है ठीक है दूसरे बंदे को भी मैं काफी सारी फाइरिंग देता हूँ लेकिन भाई वो नहीं नौको पता ठीक है तो यहाँ पर अब मैं जा रहा हूँ रस करने के लिए और यहाँ पर बॉट बूट मिलते मुझे हाना मतलब रस करने जा रहे हैं हाना गोली-गोली मांग रहा थ साइज में अपने टीमेट से और बॉट आजाते परिसान करते हैं फिर भी हम जाएंगे और राइट से फ्लैंक करके जाते हैं क्यूंकि यार वो रिवाइब हो चुके होंगे मेरे इतने ऊपर चड़ने का कुछ फायदा नहीं हुआ सिवा इसके की थोड़ी पोजीशन पता चल गई और थोड़ा सा अब रस करेंगा ना राइट से फ्लैंक कर दिया है मैंने देखता हूं कहां पर है फिर रस करते हैं बिल्कुल अंदर अभी वो बंदा दर्च से चिला रहा होगा कि जल्दी हाथ लगाओ मेरी मौत वनेवाली यह डबा बन जाएगा ठीक है तो यहा अभी जिन्दा तो यहार मुझे इन दिनों की बहुत याद आईगी आगे जिन दिनों में मैं यूएंपी पे चैक्स लगा के चलाया करता था और यूएंपी चलती भी बढ़िया थी 40 गोली हुती थी चैक्स लगा के कते ही मजा ता थैयर चलाने में लेकिन भाई अब तो भाई ना यार सॉरी अब ना हो पाएगा तो यहां पर एक और टीम हम पर धरड़ पाटी करने की कोशिस करती है ना उधर बैठे पड़े लॉंडे मैं फायर देता हूँ फिर मैं सोचता हूँ कि यार फ्लैंक मारते हैं राइट से और देखते हैं कि बाई कितने बंदे क्या लवल पर सस्ते नसे थे यह तो यहां पर दूसरे बंदे की भटी बड़ी होगी क्यूंकि उसका टीमेट मर गया है तो अटैक करते हैं जल्दी जी हाँ खतम ठीक है नोवो में जितने भी बंदे आया थे खतम इसका टीमेट कहा था मैंने ढूड़ने की कोशिस भी नहीं कि हम यहां से निकल लिया भगया पहली फुरसत में ठीक है क्यूंकि अगर इनका जो एक ही टीमेट बाकी होगा तो उनने लगाए होगी तगड़ी केमपिंग और तगड़ी केमपिंग में आपकी पेटी बनाई जाती है जो कि बहुत गलत है तो मैं तो यही बुलूँगा यार कि आपके आपने किसी की टीम के तीन बंदे पेल दिया और आपको लगता है कि एक बंदा जिन्दा है और वहीं कहीं है तो यार अकेले तो माल लेगा अभी कोई दिक्कत नहीं है फिलाल के लिए मैं चटक बनके उपर रस कर रहा हूं अब यहां पर मैंने चटकी पन दिखाई ठीक है चटक पना दिखा गे मैंने सोचा यार देखो मेरे पे थी बैरल ठीक है कनफी डांस जो था ना अरग लेवल पे था मैंने बोला है तो भाई गैंग हो जाता है मेरे साथ आना लेकिन अब मेरा टेमेट समाल लेता है अर्सी ट्यूएशन को ब्लाच यह थी लोट कर देता है कि खत्रनाक और मुझे टाइम मिल जाता है हील और बूस्ट करने का रिलोड करने का और मैं यहाँ पर आकर टिपीपी लेता हूँ कि जैसी कोई आएगा भाई आप पहलूँगा अब मैं बेवकूफी नहीं करूँगा कि भाई ओपन में आजाओं बिल्कुल नहीं भाई अब तो पहले यह आएंगे तब ही मैं बाहर आऊँगा ऐसे कैसे यार बार बार थोड़ी नौक करने दूगा तो इन लोगों को भीज दिया गया है लौबी हाना एक टाइम के लिए मुझे लगा था अब हम लोग भी जाएंगे भाई फट गई थी भाई काफी बंदे थे लेकिन मेरा टीमेट नौक नू करके मुझे टाइम पर रिवाइव देने आ जाता है भाई बज गए नहीं तो खतरनाक हो जाता सीन यहीं पर खतम थे ठीक है काफी बढ़िया समाल लिया मेरे टीमेट ने नहीं तो गडबड़ हो सकती थी अब यहां पर क्या होता है इतना समालने के बाद मेरा टीमेट चल देता है ऑफ लाइन ठीक है उसे जूते पड़ रहे होते हैं घर में कि दिन भर पमजी खेल रहे तो यार यहीं चीज देखे नहीं मुझे बहुत दुख हुआ कसम से दिल से दुख हुआ ठीक है जूट बोल रहा हो बकवास कर रहा हूँ यहां पर क्या होता है मैं नीचे जा रहा होता हूँ एक लॉंडा M249 चलाता है मैं बोलता हूँ देखें चारा क्या शीन चल लाए ह बाद में पता चलता है वो उनने मेरे पर ही चलाई होती है तो वो पकड़ लेता है मेरे टीमेट गाड़ी में बैठा होता है क्योंकि ओफ-लाइन होता है और नौको जाता है उसे पेल देता है यार मुझे गाड़ी सही लगानी चीए थी भाई या गडबड कर दी हड़ जाओंगा बिल्कुल सोलो स्कौर्ड में अब यहां पर मेरे सामने तीन बंदे होते हैं ठीक है वो तो चलता है यार वो चलता है उतना लेकिन गड़ बड़ तब होती है जब उपर से कार 98 वाला लॉंडा मज़े लेने लगता है ठीक है मतलब ऐसी फटी पड़ी है यहां पर और तुम मज़े ले रहो यार बहुती गलत ठीक है उपर से स्नाइपिंग करके वो क्या गड़ता है एक तरह से मेरी हेल्प कर देता है और एक जो लॉंडा पत्थर के नीचे नौक था ना वो कार 98 वाले भायाने करी थी तो दन्यवाद भाया कसम से बहुत बहुत सुक्रिया लेकिन आपने हमें भी मारने की कोशिस की वो बहुती गलत है और दुख हुआ लेकिन कोई बात नियार मदद हो गई दो लॉंडे पेलने पड़े मुझे और मैं घर पे आगए securely और अब डीपी से इस्प्रे देता हूँ सामने बंदे दिखरे होते हैं मुझे बिल्कुल पेलेंगे इन्हें अब यहां पे मैं एक बंदा नौक करता हूँ और मुझे दिखता है कि भाई वहां पे फाइट फूर्ट चली होती है मैं बोलता हूँ यही टाइम है भाईया सस्ती फुर्सत में निकल लो यहां से नहीं तो भाई यह लॉड़ने न अगर उनकी फाइट खतम हो गई ने यह मुझे जोन में आने नहीं देंगे तो वहां पे रिवाइव अगेरा चला होगा अभी जैसी मैंने नौक किया है और मैं गाड़ी लगाता हूँ फिर से बहुत गलत जगह रोकतो भाई इस गेम में बहुत ही गलत सीन थे यार हमेशा गलत जगही गाड़ी रोक रहा हूँ मै गड़बड़ी हो रही है अब यहां पर यार मैं मर नहीं वाला था भाई पीक का बटन भी गलत टाइम पर दप रहा है बहुत ही गलत तीक है अलग लेवल पर गलत सीन थे यह बहुत ही गलत यार पीक कर रहा हूँ मैं वो बंदा भी मुझे देख रहा है यहां बहुत ही क्य होती है ठीक है तीन टीम मुझे मिला के और मेरे टीमेट भी वापिस आ जाता है तो यार यह जो लो बटरी बैटिर्री का यह जो नोटिफिकेशन था ना भाई इससे मुझे बहुत डल लगता है तो यहां पर मुझे लगा था मैं ठील जाओंगा जब तक मैं क्लोस का बटन दबाओंगा जब तक हटाओंगा मैं उस नोटिफिकेशन को लेकिन बच गया ठीक है देखो हेल्प उन्होंने बहुत की लेकिन अब इनी के साथ वन बर्सीज वन हो रखा है वो उस साइड है मैं इस साइड उठीक है और मेरे ख्याल से जोन में मुझे भी जाना है उन्हें भी आना है थोड़ा लेफ्ट में होता है जोन तो मैं स्मोक वगरा करता हूं नेड़ का मैं देख लेता हूँ भाईको और प्यल देता हूं अब यहां पर यह भाई भी काफी दिमाग लगा त्यक्bo Dave लेफ्ट में इनों इन Live तियाक काफी लेगन आगला राइट में और बन गए सांप ठीकर एन कि मैं देखो मैंने बहुत सारा स्मोक किया था तो इने लगा कि मैं घुज गया हूँगा इसमोक में जोन में होंगा और यह उपर से ऐगराउंड लेकर साफ बनके मुझे पेल देंगे पर भईया नहीं मैं हूँ बहुत धीट ठीक है मैंने बोला भईया मैं तो जाने का इनी जब तक भाई नी जाएंगे ठीक है भाई पहले जोन में जाएंगे मैं इन्हें पेल दूँगा और मुझे जोन में जाना ही नहीं पड़ेगा क्योंकि चिकन हो जाएगा तब तक ठीक है तो भाई का भी कुछ ऐसी कुछ इरादे थे तो भाई आए साप बने लेकिन हम भाई इतना ही बहुत बहुत शुक्राइब वीडियो देखने के लिए और यार उस लाइक के बटन को दबा के बुल्लू कर दो कसम से मजा जाएगा और अकर आप उस लाइक के बटन को दबाते हो तो आपको कोई नहीं पेलेगा जोन में हाना ठीक है ये बात बिल्कुल जूट है आ आप बबाता है नहीं Bose